नवस्कार दोस्तो आप सभी का श्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल सिक्षा एकेडमी में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में है शामान बिग्यान के आई एमपी एमसी की उसका पार्ट दूसरा दोस्तो पार्ट बन मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूँ जिसकी लिंक आपको इस वीडियो की डिस्केप्शन में मिल जाएगी जहां पर आप आसानी से उसको देख सकते हैं तो दोस्तो चलते हैं आंगे बढ़ते हैं लेकर उससे पहले आपसे हर बार की तरह एक निवीदान है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं अंगला नए विरू डालूंगा तो उसका नोटिपिकेशन अब तक आसानी से पहुंच शके तो दोस्तों चलते हैं और इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं उस्तों इस वीडियो का पहला प्रश्ण है सिलेट लैस इस टील एक मिश्रधातु है जबकि बायू ये क्या है बायू एक है मिश्रण इसका अंसर बायू एक मिश्रण है इसके वाद अंगला प्रश्ण है फूलों के संबर्धन के बिग्यान को क्या कहा चाता है तो इसका अंसर है दोस्तों फ्लोरी कल्चर फ्लोरी कल दिहन के लिए इसके वाद अंगला प्रश्न परमानून आप किए कि कॉन कौन कॉन्व परवादवी के अव्यव होते हैं दूस्तों रोटान और नीउ प्रॉण इसके बहन अंगला प्रश्न प्रिकाश्णलस्ण के दवारान पैदा होने बाली आकसीजन का स्रोथ किया है तुछ इंश का अंसर है जल इसके बाद अंगला प्रश्ण है कोई पिंड तब तक जब तक ब्रामा रहे गा जब तक उस Religion का यह कथन के श्रक्त है नूर्टन का इसके बाद अंगला प्रश्ण है मोना जाइट किसका आइसकर है मोना जाइट किसका आइसकर है तो इसका आंसर है थोरियम थोरियम का आइसकर है इसके बाद अंगला प्रश्ण है कार्निलाइट किसका खनिज है कार्निलाइट किसका खनिज है तो इसका अंसर है मेगनी सियम का अंगला प्रिश्ण माजस की तीली के एक सरे पल लगा मसाला निमलेकित का मिश्रण है या किश्ट का मिश्रण है तो इसका अंसर है लाल फासफोरस का लाल फासफोरस का है और गंधक का लाल फासफोरस और गंधक का मिश्रण होता है जो माज इसकी तीली में लगा रहता है और इसके वाद अंगला प्रिश्ण बाटल फाल एंजेक्शन की कुल कार्बनिक लिमिट कितनी होती है तो इसका आंचर है कि पांच सो से पांच सो पीपी भी से कि इसके वाद अंगला प्रेश्ण है इसके बिल्ली में कितने गुण सूत्र पाये जाते हैं इसके वाद अंगला प्रेश्ण शामान ट्यूब लाइट में कौन सी गेस होती है तो सामान ट्यूब लाइट में होती है आरगन के शाथ मरकरी भी होती है इसके बाद अंगला प्रेश्ण बी सी जी का टी का किश बीमारी से बचाप के लिए लगाया चाता है तो इसका अंसर है छह रोग के इसके बाद अंगला प्रेश्ण पोधे का कौन सा भाग श्वासन क्रिया करता है कौन सा भाग करता है पत्ती इसके बाद अंगला आंचल पिंड में कौन सी उर्जा होती है तो इसका अंसर दोस्तो इस्थर उर्जा इसके बाद अंगला प्रेशन है ब्रक्षो की आयू किश परकार निर्धारत की जाती है तो इसका अंसर है बार्सिक बलयों की शंख्या के आधार पर इसके बाद आंगे चलते हैं अंगला प्रेशन है नेत्रदान में नेत्रदाता की आख कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है तो इसका अंसर है रेटी ना इसके बाद अंगला प्रेशन है गाय और भैंस के थनों में दूद उतरने के लिए किस हार्मोंस की सुई लगाई जाती है तो इसका अंसर है आकसी तो सिन इसके बाद अंगला प्रेशन है किस द्रब के एकत्र होने पर मास्पेशिया थकान अनुभाव करने लगती है किस दिरब के इकत्र होने पर मास पेचिया थकान में वहसूस करने लगते हैं इसका आंसर है लैक ट्रेक एसिट इसके बाद अंगला प्रेशन है फ्यूज का विद्धुत यंत्रों में क्या कारे होता है या क्या कारी है इसका अंजर है उपकरनों को छती गिरस्त होने से रोकत होता बाद एक उल्ण है वेयरो मीटर में पारे का तल एक-एक गिरना परदासित करता है काय का तूफान आनी का इसके पड़ा अनका कि तंधारियों में लाल रखट कणिय का या लाल बरु दिर कड़ी कांवान कहां होता है तो इसका आज हैं लिकरे करेकों का निरमान छंसक इसके बाद अंगला प्रश्ण है जब किसी जील की तली से उठकर बायू बुलबला उप्री सतह तक आज आएगा तो उसका आकार क्या होगा आकार उसका बढ़ जाएगा इसके बाद अंगला प्रश्ण है केल बिन मात्रक में मानो सरी का सामान तापमान कितना होता है या क्या है तापमान है तो यह है हिलियम की एक परमान के इसके वाद अंगला प्रश्ण एक शाधारन पेंडूलम में छोटी सी गेंध होती है छोटी सी गेंध होती है इस गेंध को क्या कहा जाता है दोस्तों इस गेंध को कहा जाता है वाप इसके बाद अंगली प्रश्ण है वाशिंग मसीन का कारे किस सिध्धान पर आधारित है तो वाशिंग मसीन का कारे है अब केंद्रिक बल पर आधारित है चले दूस्तों आंगे बढ़ते हैं अंगला प्रश्ण है जेट इंजन किस सिध्धान पर कारे करता है जेट इंजन किस चिकत्सा शास्त्र का जनक किशे माना जाता है प्रस्ट्रों के अध्यन को क्या कहा जाता है फूलों के अध्धिन को क्या कहा जाता है तो इसका अंसर दूस्तो एंथो लॉजी इसके बाद अंगला प्रिश्ण है भार्तिये बनस पतिक सर्वेक्षन का मुख्यालाए कहा इस्ते थे तो इसका अंसर है कोलकाता में जीवानू की खोज सरफर्थम किष्णे की थी जीवाणू की खोज सर फिर्थम किषने की थी तो इसका अंसर है लिवेन हौकने इसके बाद अंगला प्रिशन भोजन की विशप्ता उत्पन होती है विशप्ता उत्पन होती है इसका अंसर है कलो इस्टी डियम्स बैटू लीनस द्वारा इसके बाद अंगला प्रिशन दू इस्टार्च से एथेनॉल बनाने के लिए किस का प्रयोग किया जाता है किस का प्रयोग किया जाता है तो इसका आंसर है सेक्रोमाई सिज का इसके बाद अंगला प्रेशन है किस जन्तु को उडान लॉम्री कहा जाता है तो इसका आंसार है चमगादर हो इसके बाद अंगला प्रेशन है रक्षों की छालों पर उने वाले कपकों को क्या कहते हैं तो इसका आंसार है कौर्टी कोल्स चलते हैं आगे बढ़ते हैं इसके बाद अंगला प्रश्ण है लाइकेन किसके सुचांग होते हैं दोस्तों लाइकेन सुचांग होते हैं बायू पिरदूशन की इसके बाद अंगला प्रश्ण है एलेक्टरान बोल्ट किसकी एकाई है तो इसको अन्सार है टेरी डो फाइल में इसके बाद अंगला प्रश्ण है शाबुदाना किस्टे प्राप्त होता है शाबुदाना किश्य प्राप्त होता है तो इसका अंसार है साइकस से प्राप्त होता है शाबुदाना इसके बाद अंगला प्रिश्ण स्वक्ष जल का सबसे अधिक घनत्व कितना होता है तो इसका अंसार दोस्तो चार डिगरी सेल्सियस पर सबसे अधिक गनात होता है इसके बाद अंगला प्रशन है चुम की ये शुई किस तरह संकेत करती है तो जो चुम की ये शुई उत्तर की तरफ संकेत करती है उत्तर की तरफ इसके बाद अंगला प्रशन है गाजर एक परकार से क्या है या किस परकार का है तो दोस्तों गाजर एक जड़ है इसके बाद अंगला प्रश्ण है इस्टील में होता है या इस्टील में क्या होता है तो इस्टील में होता है दोस्तों एफ ए फ्लस सी फ्लस एम एन चले दोस्तों आंगे बढ़ते हैं इसके बाद अंगला प्रश्ण है क्लेरो फ्लाश्टो के बीतर क्लेरो फिल कहां पाया जाता है तो इसका अंसर है कि ग्रेना में इसके बाद अंगला प्रशने सूरज की उश्मा दर्ती पर किस प्रिक्रिया द्वारां पहुंसती है इसके आंशर है बी अयएट बेख्रण द्वारां पहुंसती है इसके बाद अंगला प्रशने सिनेवार किस का आएट । इसका आएच जी का इसके अगला प्रशन आक्सिगेंड्रेट रक्त हर्दाय से सरीर के भिन हिश्णों में ले जाने का कारे कौन करता है तो इसका अंब्लूदिया दोहाना पूरे सरीर में रक्त का संचार होता है तो इसके बाद अंगला प्रिशन बे प्रजातियां जो प्रत्वी पर लुप्त होने की गगार पर हैं क्या कह लाती है लुप्त प्राय प्रजातियां उसके बाद अंगला प्रेशन है और इस वीडियो का लाश्ट प्रेशन है हल्दी के पौदे का खान योग हिशा होता है फ्रकंद होता है तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर शमाप्त होता है यह आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेर करना है और दोस्तों सस्काइब करना ना भूले तो दोस्तों चल प्योंचिट प्योंचिटल